नमस्कार मैं अमी, MNS News Live में आपका स्वागत करता हूँ, देखते हैं आज की खास खबर, पुल्वामा शाहिदों के बच्चों की पढ़ाई से नोकरी तक की जिम्मेदारी उठाएगा Reliance Foundation, 14 फर्वरी को हुए पुल्वामा आतंग के हमले में जो CRPF के जवान शाहिद हुए, देश के ऐसे मुश्किल घड़ी में Reliance Foundation ने कहा कि वह हमले में जो जवान शाहिद हुए है, उनके बच्चों की शिक्षा और रोजगार के साथ-साथ उनके परिवार की आजिविका की पूर जब देश की रक्षा करते हैं, तो हमारे सरकार ने भी एक जूट होकर इनका समर्थन करना चाहिए, यही सोच रखकर आज Reliance Foundation ने कहा कि 14 फर्वरी को जमू एव कश्मिर में आतंगी हमले में जखमी हुए जवानों की हर संबव बहतर उप्चार प्रतान करने के लिए तयार है, और जैसे हमारे जवान देश के लिए रक्षा करते हैं, वैसे ही उनके बच्चों का ख्याल रखने के लिए पूरी तरह से तयार है, Reliance Foundation ने बताया कि हमारे प्यारे साइन बल की सेवा में सरकार अगर हमें कोई जिमेदारी देती है, तो इसे हम अपना कर्तवया मानेंग है, तो MNS News Live के खबर देखने के लिए आज ही प्लेस्टोर से MNS Hindi आप डाउनलोड कीजे और हमारे चैनल को लाइक, सब्स्राइब और शेर करना ना भूले, तब तक के लिए धन्यवाद।